नमस्कार दोस्तों, ASB news India के डिजिटल पैनल आपके अपने फेसबुक page, YouTube channel amrish baliyan पर आप सबका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। इस वक्त हम हैं मुजफ्फरनगर के गांव बुढ़ीना कला में। यहां आज दो बड़े विकास कार्यों का, एक का उद्घाटन हुआ और एक का शिलान्यास हुआ। बुढ़ीना कला में छोटा सा गांव है, लेकिन बावजूद उसके यहाँ राजकीय इंटर कॉलेज बना है, उसका आज उद्घाटन हुआ। और धोलरा से जो सिसौली के लिए मार्ग जाता है, उसका भी करीब 22 करोड़ की लागत से निर्माण आज शुरू हो गया। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान यहाँ पहुंचे हैं, तो मंत्री किस तरह की उपलब्धि पूरे क्षेत्र के लोगों के लिए?
देखिए, राजकीय इंटर कॉलेज पिछले उसमें शुरू हुआ था, मानिए जो योगी आदित्यनाथ जी का पहला वो था। एक ही एक राजकीय इंटर कॉलेज मिला था, एक राजकीय डिग्री कॉलेज। राजकीय डिग्री कॉलेज उस समय विधायक उमेश मलिक जी थे, तो हमने शाहपुर में उसका स्थापना करवाई थी। और राजकीय इंटर कॉलेज उस समय विधायक यहाँ विजय कश्यप होते थे, तो यहाँ निर्णय लिया गया था। आज उसका लोकार्पण भी हुआ है, 180 बच्चे भी आ चुके हैं, टीचर का अपॉइंटमेंट भी वहाँ पे हो चुका है। तो मुझे लगता है कि मेरे कार्यकाल में शुरू हुआ और मेरे कार्यकाल में कार्य समाप्त हुआ, ये बड़ी बात है। चूँकि हिंदुस्तान में पहले कार्य काम शुरू किसी के कार्यकाल में होते थे और समाप्त किसी के कार्यकाल में। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो सड़क है, ये नेशनल हाईवे जो पानीपत खटीमा है, जो करीब 5000 करोड़ की लागत से बना काम चल रहा है जिसके ऊपर, वहाँ से एक सड़क सिसौली जाती है। क्योंकि सिसौली बहुत महत्वपूर्ण गांव है, चौधरी महेंद्र सिंह टिकैत का गांव है, किसानों की राजधानी कहा जाता है। तो सिसौली का सबसे मुख्य रास्ता ये है। तो इस रास्ते का चौड़ीकरण होने के बाद 22 करोड़ की लागत से इसका निर्माण होगा। और सिसौली के दो रास्ते और थे, एक रास्ता सदरुद्दीन नगर माजरे से आता है जो शाहपुर की तरफ से, वो भी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से बन चुका है। दूसरा रास्ता काकड़ा से कुटबा कुटबी हड़ोली होते आता है, वो भी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से उसका भी निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। और तीसरा रास्ता ये है, तो आप कह सकते हैं सिसौली से जो भी सड़कें जोड़ती हैं, वो एक बड़ी सिसौली वालों की हमेशा से बात थी कि भाई सिसौली में क्या हुआ, तो सिसौली को जोड़ने वाले सारे रास्ते इस रास्ते के बाद सब रास्ते बढ़िया हो जाएंगे जो सिसौली को जोड़ेंगे।
मुंडभर वाला रास्ता आप बोल रहे हैं सर?
मुंडभर वाला इसी में जुड़ेगा, ये मुंडभर तक ही जाएगा। ये यहाँ से सिसौली से घूम के मुंडभर जाएगा, मुंडभर से बस, बस मूनलाइट होते हुए और शाहपुर मार्ग में जुड़ेगा, तो मुंडभर को भी यही सड़क जुड़ेगी।
2019 के चुनाव में आप बड़ी रस्साकसी थी सिसौली पे, आप भी जाते रहे, चौधरी अजीत सिंह भी जाते रहे, और उस वक्त एक बड़ा वादा आपने किया सिसौली को तहसील का दर्जा दिलाने का, उस वादे का क्या?
देखिए, उसमें बात हुई थी, जो बात हुई थी हमारी तरफ से कहा भी गया था, लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी रही कि क्षेत्र के चारों तरफ के जो ग्राम प्रधान थे उस सबने लिख के दिया कि नहीं भाई हम नहीं तहसील से भी नहीं जुड़ना चाहते। तो प्रस्ताव गया था, वहाँ से आख्या भी मांगी गई थी और आख्या में लोगों के राय जाती है, तो ज़्यादातर क्षेत्र की राय यही थी कि जो मुजफ्फरनगर थे मुजफ्फरनगर रुकना चाहते थे, जो बुढ़ाना तहसील से जुड़े वहाँ जुड़ना चाहते थे, तो बीच में पेंडिंग पड़ा हुआ, आप ये कह सकते हैं अभी।
आज आप जब आपने आप यहाँ भाषण दिया तो 2023 में हम खड़े हैं, लगभग एक साल बाद इन्हीं दिनों मुजफ्फरनगर लोकसभा का चुनाव परिणाम आएगा और आपने आज एक साल पहले ही अपनी तरफ से तो हथकड़ी फेंकने शुरू कर
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। ये तो स्वाभाविक रूप से जब गांव में होते हैं तो इस तरह की बातें होती हैं। क्योंकि जब मैंने इस गांव में इतना काम किया तो मैं तो काम के आधार पर वोट मांगता हूँ। मैं अगर मुजफ्फरनगर में 2019 में मांगी थी वोट या लोगों के बीच में था तो काम के आधार पर लिस्ट लेकर गया था। 2023-24 में जाऊंगा तो अगर पार्टी मौका देगी तो काम की लिस्ट लेकर जाऊंगा कि मैंने क्या केंद्र सरकार से काम करवाए या क्या प्रदेश सरकार से करवाए। केंद्र सरकार का टोटल इन्वेस्टमेंट लोगों को बताऊंगा। तो काम के आधार पर मांग रहा हूँ, कहीं कोई भावनाएं भड़का के या उस तरह की बात करके नहीं मांग रहा हूँ। और आपके माध्यम से एक बात और बताऊं, सिसौली में स्टेडियम का भी निर्माण करवाया जाएगा। सिसौली में एक ज़मीन पड़ी हुई है, उस ज़मीन के कागज़ मिल गए हैं, बहुत जल्दी सरकार में कागज़ चले जाएंगे और सिसौली में एक बढ़िया स्टेडियम का निर्माण भी किया जाएगा।
एक बड़े नेता का उदाहरण आपने दिया, मुजफ्फरनगर शामली का जो मार्ग था जिसे बनवाने के लिए, जिसके सुधार के लिए उन्होंने पैदल मार्च किया था। आपने ऐसे भी नेताओं का उदाहरण किया भाई जो अपहरण उद्योग में तक में शामिल रहे और आपने उसी आधार, अपने काम के आधार पे और उनका चेहरा दिखा के आपने आज फिर लोगों से वोट की अपील।
मैं ये बताना चाहता था कि 2014 में जब मैं सांसद नहीं रहा उससे पहले सड़कों की हालत क्या थी। आप भी ज़्यादातर सड़कों पे घूमते हैं तो दो दो फुट के गड्ढों में, अब गठबंधन में है तो उन्हें गड्ढे भरवाने के लिए भी पैदल यात्रा ही करनी पड़ी थी। मैं तो बताना चाहता था। और आज गांव में एक बात कहते हैं, नहीं भाई सड़क छोड़नी होनी चाहिए, तो हमने किसी को कम से कम ऐसी नौबत नहीं आने दी कि सड़कों के गड्ढे भरवाने के लिए किसी को पैदल चलना पड़े। इसी काम के लिए हमें सांसद चुना गया है।
अपहरण वाले में जो जिन लोगों पे आपने कहा आज कि भाई पहले यहाँ ऐसे भी नेता रहे, अब दोबारा निकल के सामने रहे जो अपहरण तक के मामलों में शामिल रहे।
राजनीति में मुर्दे सोए जाते हैं, गाड़े नहीं जाते। जब समय होगा तो वे निकल के बाहर निकलेंगे और अपनी भाषा बोलेंगे।
ऐसी भाषा दूसरे विपक्ष के लोग भी बोलते हैं, आप भी वही कह रहे हैं भाई समय पे गड़े मुर्दे निकाले जाएं।
तो वार होगा तो पलटवार तो निश्चित रूप से होगा और वो बहुत मजबूत होगा और तथ्यों के साथ होगा, भावनाओं के साथ नहीं होगा।
तो पूरे इलेक्शन मोड में अभी से केंद्रीय मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान दिख रहे हैं, कह रहे हैं कि वार होगा तो पलटवार भी जरूर होगा और तथ्यों के साथ होगा।